एलो दोस्तो नर्शरी में नुवंबर मीने में जा रहे हैं तो कौन से प्लांट चूज करने जाए यह जो टायम होता है यहां सीजनल प्लांट भी होते हैं और पर्मेनेट में आप एक जोरा विस्कस और चांदनी बगरा के प्लांट रोजस के ले सकते हैं तो इनके इलावा पेंटास के भी ले सकते हैं तो ये हैं पेंटास के पेंटास के भी आप प्लाट चूज कर सकते हैं तो ये बारा महीने फूर देने वाले प्लाट होते हैं और कुछ सीजनल प्लाट भी नरसरी में एविलेबल है अगर आप लेना चाहते हो तो उनकी सीडलिंग ले सकते हैं ये सारी जरेनियम है जरेनियम की पौद है पैंजी की पौद है पैंजी प्लांट ले सकते हैं बट ये प्लांट सारे सीजनल होते हैं अगर आप लेना चाहते हो तो सीजनल प्लांट भी परचेज कर सकते हो नमंबर के मौसम में ये प्लांट सभी एविलेबल होते हैं अगर पर्म फ्लावरिंग प्लांट भी आप वहां से खरीज सकते हैं गेंदा प्लांट वैसे तो यह हाइब्रेड है यह हाइब्रेड सीजनल ही होता है यह मार्च तक खिलने वाला प्लांट होता है लेकिन कुछ प्लांट यह पर्मानेट है जैसे हबिसकस है हबिसकस को आप खरीज सकते ह असीयटिक भी जो है यह है, कार्रेशन, कार्रेशन भी अगर आप रख रखा व अच्छे से करोगे तो पर्मानेट चलता है, यह जरेनियम है, जरेनियम 50 रुपीज का है, यह सेयटिक लीली है, यह यह सियटिक लीले के बलब आप सेव कर सकते हैं, बट यह सोडा सीजनल प्ला यह प्लांट अभी आप ले सकते हैं तो यह सारे पर्मनेंट प्लांट हैं जिन में जो है पूरे प्लांट पूरे साल चलने वाले प्लांट होते हैं मनी प्लांट पोतोस की आपको बहुत सारी वराइटी मिल जाएगी आपको तो यह एगलॉनिमा है एगलॉनिमा की वराइटी भी आपको मिल जाएगी बहुत सारे सकुलेंट्स भी अविलेबल हैं वो भी आप ले सकते हैं तो ये है पैंजीव गरा के प्लांट जो डेहलिया है डेहलिया को आप परचेज कर सकते हैं डेहलिया वैसे पर्मानेट प्लांट अगर सेव कर सकते हैं सेव हो सकता है अगर इसके बलब भी आप सेव करो तो ये भी हो जाते हैं सेव तो आप इन प्लांट्स को अभी ले सकते हैं पर्मानेट प्लांट है यहाँ पर यह डेफिन बेकिया के कुछ प्लांट्स आपको दिख रहे हैं और ये सकुलेंट्स हैं सकुलेंट के प्लांट भी आप ले सकते हैं केलन कुई के प्लांट मिल जाएंगे केलन कुई के जो प्लांट है वो बारा महीने चलने वाले प्लांट होते हैं तो आप जो है यह सारे बहुत सारे गलोनिमा की वराइटी भी अभी अभी जो मिल जाएगी आपको एविलेबल है वहाँ पे तो ये है हमारे जो है क्रिसैंथमम ये पर्मानेंट हैं अगर आप सेव करते हो तो इनकी कल में बना सकते हो कटिंग से ये बहुत सारे प्लांट तयार हो जाते हैं तो कटिंग से भी आप इने लगा सकते हैं इन प्लांट को आप ले सकते हैं तो ये सारे जो हैं रोजस हैं रोजस की हाइब्रेड वराइटी भी मिल जाएगी आपको और इसके इलावा ये देसी वले रोज भी मिल जाए यह सारे पर्मानेट प्लांट हैं तो पर्मानेट प्लांट को भी आप ले सकते हैं तो कोलियस वगरा भी आप अभी को सही रेट में मिल जाएगा यह देखे देशी रोजस की कटिंग्स इनों ने तैयार की हुई है यह सारे जो प्लांट है भी मिल जाएंगे और यह गेंदा क दोनों हैं दोनों भी आप पर्चेस कर सकते हैं यह अच्छी रेंज में अभी मिल जाएंगे इतने कॉस्ट इनकी थोड़ी सी यह कम हो जाती है तो अगर आप लेना चाहूं न तो यह सही वक्त रहता है पर्मानेट प्लांट के लिए पर्मानेट जो है थोड़े से रेट आप को कम मिल जाएंगे तो आप इन फ्लावरिंग प्लांट को पर्चेस कर सकते हैं अभी तो बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट भी आ चुके हैं यहाँ पर यह एक न्यू प्लांट है मुझे जो इसका नेम स्किप हो गया मेरे माइंड से बहुत प्यारे-प्यारे कलरफूल खिले होए थे flowers बहुत है flowering plant आई है flowers बहुत खिले होए थे यह मेरी mind से skip हो गया कि किसी को पता हो तो जरूर बताईएगा तो यह गेंदा है calendui है calendula है calendui के plant है तो एक जोरा वगेरा मिल जाएगा पिटूनिय मिल जाएगा पैंजी मिल जाएगा आपको तो यह सारे plant अभी अब सीजनल ले सकते हैं सीजनल में गेंदा की वराइटी hybrid वराइटी ले सकते हैं बहुत सारे plant है तो इनके rate 25 25 में मिल जाएगे और जो पौध है वो 5-7 रूपीज में आपको पर प्लांट मिल जाए मिलेगा अगर यह पौट में है तो महिंगा मिलेगा तो यह है हमारे बहुत ही प्यारे जो प्लांट की सैंथिमम हाइब्रेट के वराइटी है तो यह हंडर्ड एंड ट्वेंटी रूपीज का एक प्लांट मिल रहा था तो इस तरह से बहुत सारे plant प्रचेस कर सकते हैं आपको यह मेरा आज का वीडियो यूसफुल रहा होगा तो अगर नुवंबर में जा रहे हैं तो यह प्लांट प्रचेस कर सकते हैं मिलेंगे कि नई अपलोड के साथ दिल देन टेक कियर वाई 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 अपनों का ध्यां रखेगा तो इस तरह से आप जो अभी सीडलिंग लेते हैं तो वह आपको सस्ती मिल जाते हैं तो उसके फ्लावरिंग भी बहुत टाइम तक आते रहते हैं तो आप इन को ले सकते हैं क्रिसेंथिमम को भी ले सकते हैं तो यह था मेरा वीडियो तो मिलेंगे कि नई अपलोड के साथ दिल देन ठीक कियर